कहते हैं जैसे को तैसा जब तक न करो तब तक उसे समझ में नहीं आता है गलत क्या है और सही क्या है। लेकिन भारत ने अब इतना बड़ा कदम उठा लिया है जिसे बहुत ही हिम्मत वाला कदम माना जाएगा, क्योंकि इससे पहले भारत कभी ऐसा करने की सोच भी नहीं सकता था। भारत ने ताइवान का खुल्लम खुल्ला समर्थन कर दिया है तो वहीं चीन पर सबसे बड़ी कार्रवाई कर दी है। इस कार्रवाई से चीन बुरी तरीके से तिलमिला गया है। तो वहीं रक्षा मंत्री ने भी ये साफ कर दिया है युद्ध के लिए तैयार रहे सेना। तो वहीं दूसरी तरफ अब अमेरिका को अपनी गलती सुधारनी है अफगानिस्तान में। अब लाइन पर आ रहा है अमेरिका, लेकिन बाइडेन अपने नए फैसले को कैसे अंजाम तक पहुंचाएंगे, क्योंकि अब तो बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो चुकी है अफगानिस्तान के अंदर। जानेंगे क्या है मामला, इसके अलावा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। आपको याद होगा जब अफगानिस्तान में तालिबान कब्जा जमा रहा था, तब जो फाइटर जेट्स थे उनमें बड़ी संख्या के फाइटर जेट उज्बेकिस्तान की तरफ भाग रहे थे, ताजिकिस्तान की तरफ भाग रहे थे और ये कोई और नहीं बल्कि अफगानी वायुसेना के लोग थे। अफगानी वायुसेना के लड़ा वायुसेना के जवान, वायुसेना के पायलट इन लड़ाकू विमानों को लेकर किसी भी तरीके से अफगानिस्तान से भाग जाना चाहते थे। उन्होंने पड़ोसी देश होने की वजह से उज्बेकिस्तान को चुना और ताजिकिस्तान को चुना। हालांकि उज्बेकिस्तान ने शुरुआती समय पे इन फाइटर जेट्स पर मिसाइलें दागनी शुरू कर दी थी, पर बाद में अमेरिका के दबाव में आके उज्बेकिस्तान ने ऐसा करने से परहेज करना शुरू किया और इन्हें अपने देश में उतरने दिया। वही हाल था ताजिकिस्तान का। ताजिकिस्तान ने भी अपने देश में सैन्य पायलटों को उतरने दिया। अब कहा यह जा रहा है कि सैन्य पायलटों के साथ साथ सेना के लोग करीब 200 लोग हैं जो फंस चुके हैं। ये फंस चुके हैं ताजिकिस्तान में, उज्बेकिस्तान में। उज्बेकिस्तान ने कुछ दिनों तक पायलटों को अपने देश में जगह दी, पर फिर उस पर तालिबान का दबाव बढ़ने लगा। इस दबाव की वजह से उज्बेकिस्तान ने सीधे-सीधे ये कह दिया अमेरिका को कि या तो इन्हों, इन्हें निकालो वरना हम इन्हें अपने देश से निकाल कर तालिबान को सौंप देंगे। अब अमेरिकी दबाव है या क्या है, बाद में वहां से उज्बेकिस्तान में जो पायलट थे वो पहुंचाए गए यूएई। आपको बता दें यूएई में ही अशरफ गनी भी अपने परिवार समेत हैं। वहां जाने के बाद उज्बेकिस्तान की समस्या खत्म हो गई, लेकिन ताजिकिस्तान में अभी भी करीब 200 अफगान शरणार्थी भरे पड़े हैं, जिसमें सैन्य पायलट भी हैं जो भागकर ताजिकिस्तान में शरण ले चुके थे। अब ताजिकिस्तान ने भी अमेरिका से संपर्क साधना शुरू किया और ये कहा कि।
कि हमने 150 सैन्य पायलटों को तीन महीने से ज्यादा अपने देश में रखा है, कुछ को हिरासत में रखा हुआ है क्योंकि ये गलत तरीके से हमारी सीमा पे प्रवेश कर गए थे। अब ये आपकी जिम्मेदारी है कि आपने इन्हें इस तरीके से अधर में छोड़ा है, आप इन्हें यहाँ से निकाल कर ले जाएं। अब अमेरिका जो वैसे ही दुनिया भर में आलोचनाएं झेल रहा है, इस मौके पर सामने आया। अमेरिकी रक्षा विभाग के प्रवक्ता जॉन किर्बी ने ये कहा कि ठीक है, जो 200 लोग फंसे हुए हैं हम उन्हें निकालेंगे, वहाँ हमारा दूतावास है और हम उन्हें निकालने के लिए तेजी से काम कर रहे हैं। जल्द ही वो तजाकिस्तान छोड़ देंगे और अमेरिका में वापस आ जाएंगे। वैसे आपको बता दें, अफगानिस्तान में बाइडेन के निकालने के तरीके का ये सब फल है और खुद अफगानिस्तान के अंदर बड़ी संख्या में अभी भी अमेरिकी भी फंसे हुए हैं। अब बाइडेन किन किन को निकालेगा और किन किन को अपने देश में शरण देगा, इसे ही कहते हैं अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी और टके सेर खाजा। भारत और चीन के बीच तनाव अब बढ़ता जा रहा है। ये तनाव कब युद्ध का रूप ले ले ये कहना मुश्किल है, पर हालात और भी ज्यादा खतरनाक होते जा रहे हैं। भारत भी अपना युद्धाभ्यास और मिसाइलों का परीक्षण पे परीक्षण कर रहा है, तो वहीं चीन भी अपने परमाणु मिसाइलों की तैनाती और सेना की तैनाती लगातार बढ़ा रहा है। अब तो चीन सीमा पर ड्रिल करना भी शुरू कर रहा है और वो भी बड़ी संख्या में। पर इन सब के बीच भारत झुकने वाली पोजीशन में बिल्कुल नहीं दिख रहा है और पुराना वाला भारत तो दिख ही नहीं रहा है। अब बिल्कुल नए तरीके का भारत दिख रहा है, एक ऐसा भारत जो सीधे चीन के सीने पे वार करने को तैयार है। अब ताजा तरीन जो किया है भारत ने, उसे देखकर आप यही कहेंगे कि ये बात हुई कुछ ताकत वाली। इस वक्त सबसे कमजोर नस है चीन की अगर कोई, तो वो है ताइवान। ताइवान को लेकर अगर कुछ भी होता है चीन बौखला जाता है। अभी हाल ही में यूरोपीय यूनियन का दल पहुंचा ताइवान, तो यूरोपीय यूनियन पर भड़क गया। France के राजनयिक पहुंचे तो France पे भड़क गया, तो वहीं यूथोपिया पे भी भड़क गया, लिथुआनिया पे भी भड़क गया कि वो ताइवान को रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, ताइवान को एक देश के रूप में मान्यता दे रहे हैं। तो वहीं जब बाइडेन ये कोशिश कर रहे हैं कि ताइवान को यूएन में जगह दी जाए, जिससे बौखला गया चीन और सीधे सीधे अमेरिका पे ये आरोप लगा दिया कि आपको इसकी सजा भुगतनी पड़ेगी। ताइवान मामले को लेकर बहुत ही ज्यादा आक्रामक दिख रहा है जिनपिंग। ये अब वो कमजोर नस बन गई है जिसे अगर कोई छेड़ता है तो मतलब वो युद्ध के लिए न्योता दे रहा है। 2025 तक ताइवान के अधिग्रहण का टारगेट रखा है चीन ने और वो शुरुआत करना चाहता है प्रतास द्वीप के जरिए। लेकिन इन सब के बीच में जहां ताइवान अपनी बहुत ज्यादा सैन्य शक्ति बढ़ा रहा है, तो वहीं भारत के साथ मिलकर कई तरह के डील कर रहा है। भारत और ताइवान जहां भारत में सेमीकंडक्टर कंपनियों को लेकर काम बढ़ा रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ कथित तौर पर भारत ताइवान के बीच हथियारों को लेकर भी डील चल रही है। इन सब चीजों से तो चीन बौखलाया हुआ था ही और चीन को ये खबर मिल भी रही थी कि भारत ऐसा कुछ कर रहा है, पर इन सब के अलग अब आधिकारिक तौर पर भारत ने सबसे बड़ी कार्रवाई की है। हाल ही में भारत ने जैसे को तैसा वाला गुर अपनाना शुरू कर दिया है। अभी चीन की तरफ से भारत के कई चीजों पे बैन लगाई जा रही है और कुछ ऐसी चीजें हैं जिसको आधिकारिक रूप से कहा जा रहा है कि ऐसा कुछ नहीं है, जबकि वो काम किया जा रहा है। जैसे कि भारतीय कंटेनर को नहीं घुसने दिया जा रहा है चीन में, ये जानबूझकर कि ये भारत की तरफ से आए हैं, तो कई तरह के इंपोर्ट को भी बैन किया जा रहा है। मतलब एक हाइब्रिड युद्ध छिड़ चुका है। ऐसे में भारत ने सबसे पहला एक्शन लिया है और चीन को बाहर कर दिया है, ताइवान को जबकि अपनी सूची में अंदर रखा है। बात क्या है तो आपको बता दें, वन China पॉलिसी को धत्ता बताते हुए भारत ने ई वीजा प्रोसेस, जिसके जरिए किसी देश के नागरिक बड़े आसानी से भारत में आ सकते हैं, उस प्रोसेस को खत्म किया है। किसके लिए खत्म किया है तो आपको बता दें, ये प्रोसेस वैसे तो भारत ने 171 देशों के लिए लागू किया था कि 171 देश आसानी से ई वीजा के माध्यम से भारत में आ सकते हैं, जा सकते हैं, पर अब इसमें से भारत ने Canada, UK, Iran, Malaysia, Indonesia और सऊदी अरबिया को तो निकाला ही है, पर चीन और हांगकांग, मकाऊ इन सब को बाहर कर दिया है। यानी इन देशों के नागरिकों को भारत ई वीजा फैसिलिटी नहीं देगा। जबकि सबसे बड़ी बात यह है कि ताइवान, वियतनाम, सिंगापुर, अमेरिका और इसके अलावे एक सौ बावन देश ऐसे हैं जिन्हें ई वीजा फैसिलिटी भारत दे रहा है। जिस तरीके के हालात चीन और भारत के बीच बन रहे हैं, उसे देखते हुए चीन को इस लिस्ट से बाहर किया गया है, जबकि ताइवान को रखा गया है। ये चीन के लिए बहुत मिर्ची लगने वाली बात है, क्योंकि इस तरीके से ताइवान को रिकॉग्नाइज किया जा रहा है चीन से अलग एक देश के रूप में। वैसे इन सब हालातों को देखते हुए ही भारत के रक्षा मंत्री ने अपनी सेना को किसी भी अप्रिय स्थिति के लिए तैयार रहने को कह दिया है, जो सीधा दिखाता है कि कभी भी जंग हो सकता है। वैसे आपको क्या लगता है, भारत ने ई वीजा से चीन को बाहर करके सही किया या गलत? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।